रुनेचा गाउं के रामदेव जी के मंदिर के पास विने नाम का लड़का खड़ा था उस समय मंदिर से आवाज निकली आवाज को सुनकर विने भागा मंदिर से आवाज आई बोला डरो मत में जो मैं कहता हूँ उसे ध्यान से सुनो कालियूग में पाप बढ़ रहा है पाप का अंत करने में इस प्रित्वी पर जन्म लुगा और जो लोग धर्म का नाश करते हैं उनका नाश करूँगा जो भी मेरे नाम से ग्यारा बार इसे किसी अन्य को भेजेगा उसकी मनोकामना 24 दिन में पूरी होगी इतना कहकर आवाज रुपी देव दो कदम पीछे हटकर अद्रिश्य हों गये यह बात सुनकर मुबाइल दुकांदार महेश कुमार ने 11 बार आन्य को भेज दिये तो उस व्यक्ति को 21 लाक रुपे आकर शक रूप से मिले उसके बाद एक जाटों का लड़का जिसका नाम विने जार्था ने 11 बार भेजे तो उसको 8 दिन बाद जमीन में छुपा हुआ सोना मोहर से भरा एक कलश मिला उसके बाद यह बात सुनके एक खोरी गाउं के राजपुत का लड़के ने 10 बार भेजे तो उसे आर्मी में नौकरी मिल गई गाउं भी राहुल नाम के व्यक्ती ने जूटा समझ कर रोक दिया तो उसका बहुत नुकसान हुआ और उसकी नौकरी चली गई एक बेहन नाम मूली देवी जो की पैरों की बिमारी से दुखी थी उसके बचने की कोई उम्मीद नहीं थी तो उसने राजेश नामक लड़के की बात सुनी और 11 बार भेजने की बात की तो वह ठीक हो गई रूनेचा गाउं के विने बैठा और 10 लोगों ने मिलकर 10 को भेजा तो 60 मिनिट में ही 15 लाक का लाब हुआ हर व्यक्ती से हमारी प्रार्थना है कि वे इस संदेश को डेलिट न करे इसे अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचाए अगर यह MSG आपने 21 लोगों को नहीं भेजा तो आपको 5 दिनों के अंदर एक बहुत ही बूरी खबर मिलेगी अताह आपसे निवेदन है कि यह मैसे जागे फोवर्ड करें जै होने चा दर्बार की